नमस्कार न्यूज एटीन मध्रदेश अतीज कर देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अवंतिका श्रिवास्थ श्रिवाद करेंगे खबरों की रुख करेंगे सुपर फास्ट हंड़ेट का गंगा जमना स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों का बड़ा खुलासर चात्राओं को स्कूल में हिजाब वहनाने के बाद बनाया जाता था दबाव कलाब अपाने और तेलाक लगाने की थी पापनी दमो के गंगा जमना स्कूल में लंबे वक्स से चुल रहा था मजभब का प्रचार हिंदु चात्राओं को हिजाब पहनाने और धर्मे गीत गवाने का वीडियो आया सामने यूट्यूब चैनल में मिले कई वीडियो से स्कूल प्रबंधन जाच के हेरे में दमो में गंगा जमरा स्कूल का बारल वीडियो आया सामनी प्रात्ना में बच्चों से गवाई जाते थे धार्मेगीत राश्ट्रे पर्व कितिन धार्मेगीत गवाई जाने का मिला वीडियो दमो धर्मातरन केस में स्कूल प्रबंधन को नोटिस अध्यक्ष सचेव और प्रिंसिपल से होगी पूछताच डीईओ को हटाने के विदर दिश बीजेपी कारकरताओं को रीचार्च करने के लिए 30 जून को राइपोर आएंगे जेपी नड़ा पार्टी के महा जनसब पर कफ्यान को देंगे धार विलासपूर में जनसबा को करेंगे समूरेत बीजेपी नेताओं के बसतर दोरे पर सियम भूपेश बखेल का तंस पोले चुनाब आते ही बीजेपी की सियासत और दोरे हुए अक्टिफ करनाटक चुनाब जैसा होगा हाई बीजेपी के सोशल एंजेनरिंग पर मुखमेत्री भूपेश बखेले कसा तंस कहा जो भी लोग बीजेपी में गए वो किसी पार्टी में थे नुकसान हमें नहीं पलकी बीजेपी को चुनाब में होगा बिलासपुर में बेखौफ लुटेरों ने मघिला की गले से लूटी चेन दोनकाप पोश्पतमाशों ने दिया वारदात को अंजाब लूट की पूरी वारदात सीसी टीवी कामरे में गया था गुर्बा के कुसमंडा से बात साल पहले लापता हुई सलबा की तलाश जारी कंकाल की कोच के लिए साइंटिस्ट और सेटिलाइट एमिज के लिए जारी मदद दरी से बात साल पहले हुई थी लापता इलासपुर में नशे में धुत यूबकों की बीच जंग कर हुई मारपीट विबाद की बाद हूटल और कबाड़ वालों की बीच जंग कर चले लादभू से तारबाहर थानापुलस ने केस तरच किया जबलपुर में बेस्बॉल के नाशनल पेर ने लगाई कबरे में फासी सिबनी के रहने वाले संचना के खुद्रूशी के वज़ों का अभीता खुला सने जबलपुर से फ्रियंका कांधी करेंगी चुनावी समर का अगास 12 जून को संसकार धानी में होगी कॉंग्रिस की बड़ी डाली एक मंच पर सभी दिग्जों पुलाने की तयारी पनसवर में कमलात में रेलवे नियमों की उड़ाई धजियां कारकरताओं के साथ नियम बिरुद किया रेलवे पट्री को पार किसान समेलर में भागले ने पहुंचे थे कमलात राजगर्ण में टिकेट के दावेदारों को दिख विजह ने दिलाई श्रपद पार्टी हित में एक जूट रहने की दी सला बागावत कर चुनाव लड़ने वालों को दी पार्टी से बहिश्क्रिप करने की बात मधिप्रवेश में ओवरलों ट्रकों की खिलाप होगा सक्स अक्षन केंद्रे सड़क परिवाहन विभाक निज़ारी की जरूरी एडवाईजरी अक्सिडेंट और पाब्लिक प्रॉपर्टी के नुकसान को बचाने की कवायब मुरायना में तेज रफ्ता टैंकर ने बाइक सवार को कुछला मृतक के परचनों ने लगाए सड़क परजाम सिवेलाइन परजाम लगाने से लोग कोई परशाद राजजदानी भोपाल में फिर पूटी कोलार पाइपलाइन सिक्स लेन इर्मान कारे चलते पढ़ा था पाइपलाइन का दबाब पाइप फूटने से लाके में भरा हजारों गलन पाल राइपुर में बिल्डिंग की आठवी मंजल से गिरी युवती मृतक महिला की पती ने लगाया हत्या कर्शप को पेखने कारूप महिला करती थी घर में मेट का काम मिलाई नगर निगम में बीजेपी ने किया जंगी प्रदशन निगम में सुविधाओं को बढ़ाने की बीजेपी करई मांग शेर की सफाई और नागरिक सुविधाओं को कम किये जाने का लगाया बीजेपी यानूप लगातार बढ़ते पारे से हाथी भी हुए परशान गर्मी से निजात पाने के लिए हाथीों का दल पहुँचा तालाब पर वन विभागने लोगों को हाथीों से दूर रहने की दिन नसीएट पारे के चड़ते राइपुर में आस्मान पर पहुँचे सबजियों के दाम 30 से 40 रुपे किलो बिखने वाली सबजियों के दाम पहुचे एस्टी के पार कीमतों में टमाटर भी हुआ लाइट राजना दिगाओ में सुर्यमुकी देवी क्रिकी टूर्नमेंट का हुआ आगास मैच में जितने छक्के लगेंगे उतने ही पेडों को लगाने की होगी तैयारी टूर्नमेंट में देश की आठ टीमों ने लिया है मलत बाजार के घस्टोल में तेस्ट रफ्ता दो ट्रकों के बीच हुई जोरदा टकर हाथ से में एक ट्राइवर का पैर गाड़ी में फसा ट्राइवर को निकालने के लिए गैस कटर के लिए जा रही ही वारत अर्दा से विष्णों इस समाज के सेकड़ों लोग जोदपूर के लिए रवाना खेल चड़ी में होने वाले मा अमरता देवी के बनेदान दवस कारगर में होंगी शामिल मलेदान सतल से प्रवित्र मिट्टी लेकर लोटिंगे अपने गाउं इन दौर के चौक से धर्मशाला में दिखविज़ा सिंग मंडलम सेक्टर के लेंगे बाठा कॉंगरस से जुड़े सब ही संग्टनों को शामिल होने का नौता भेजा गया इन दौर की कैसी चोपर 30 सालों से बीज़बी का कब से गौलिर में फिर बदला मौसम का मिजास तेखजांदी और वारिश की जताई गई संभावना अरब सागर के ओर से आ रही नम हवाओं से बदला मौसम सिहोर में स्वसायत असमु की महिलाओं ने लिखी सफलता की नई कहानी इनकी हातों से बने साबून की आज 17 जिलों में डिमाड 10 लाग से जादा 5 महिलाओं ने शुरू की थी यूनिट 2023 की महा भारत के लिए कॉंगर्स ने कसी कमार कल विलासपुर में होगा संभागे समेलेन 8 जून को दुर्ग राइपुर और सरगुजा में जुटेंगे सियासी दिकच जश्पुर के बादल कोल बन अभ्यारण ने शेत्र में सडक मरमत है काम शुरू बीते देनों ग्रामिन ने किया था चनाव वहिशकार कैलान बारिश की बाल बनाए जाएगी पकी सडक राजदानी राइपुर में भाज़ी मों दिखाएगी सरकार को दम सरकारी युजणा में चलरे भ्रशाचार के खलाफ बजजाए की सियासी बिगुल जैस्तम से लेकर मंत्री लख्मा के करता करेंगे बाच पेंडरा में धान लेकर जा रहा ट्रक बेकाबू हो कर खेत में गुसा हाथसी में ड्राइवर और हिलपर हुए घायद मोड पर ट्रक को काबू करने के चकर में कुआ हाथसा प्रिजोरिया बिमारी से जूज रहे गरियाबंद के शैलेंदर रित्रोप का हुआ निथन सीमबू पेश पखेले बनाया था शैलेंदर वो एक दिन का लेक्टर लंबे वक्सी बिमार चल रहे थी शैलेंदर गरियाबंद के शैलेंदर रूप की मौद पर सीमबू पेश प वाटों में पार्शुदों के उफ्चुनाव में 15 प्रेक्षक वे नियुक्त शुनाव प्रचार में खर्च होने वाली रकम पर टीम रखेगी नज़र। अब रुकरेंगे सीहोर के और खोले बोर्वेल में तीन साल की मासूम गिर्च चुकी है जिसे निकालने के लिए तमाम कवायदें तेज करती गई हैं सुचना के बाद रेस्क्व के लिए टीम है आपर पहुँच चुकी हैं ग्राम मंगावली का ये पूरा मामला पारलल में गठा खोदना भी शुरू हो चुका है जिसे भी मदद से इस गठे को खोद कर इस बच्ची को बाहर लाने की कोशिश और साथी साथ बोर्वेल पर तमाम परजन बच्ची के मौजूद हैं कोशिश करें कि इस बच्ची से संपर्क बनाया जा सके और जिस सब्सक्रा से प्रात्विक जानकारी तक सामने आई है बच्ची में अभी भी देखने को मिल रहा है ये बताया जा रहा है कि प्रशास्तिक अमला अब इसी ओर जुटा हुआ है कि जल्द से जल्द पारललल प्रशास्तिक अमला भी देखें लगातार कोशिश कर रहा है कि इस बच्ची से बाचीत कर सकें जिससे बच्ची अंदर घबराए ना खाना पानी भी सप्लाई करने की कोशिश इस बच्ची को लेकिन चुकि ये बता जा रहे है कि 20-30 फीट तक ये बच्ची हो सकती है एक अ अब इसी चीज पर जोर है प्रात्मिक तोर पर के जल से जल इस बच्ची को बाहर निकाला जा सकें जोड़ रहे हैं प्रदीप क्या कुछ अप्डेट इससे लेकर अभी तक प्रशाशन की इस तांसे इस्ता में पूरी तरह से अठकी हुई है स्पार्ट क्या क्लेक्टर एस्पी रेस्क्यूटिव एस्जियारे पीम और जो बोपाल के एक्सपर्ट्स हैं उनको भी कॉल करके इंसे पूछा गया है और सबसे अच्छी बात यह बोर जो है कल ही खुद बात करने का प्रयास है और बच्चे के पिता का यह कहना है रही पापा मुझे बचाओ मैंने सो बोला बेटाम तुम बचाना है चिंदा तुम बस खड़े रहना यह भी उनके पिता ने कहा है यह बंदीगा प्रदीप क्या अधिकारियों से भी तक बात चीत हो पाई है क्या किस तरह के इंतिजाम है जमीनी इस तरह पर कब तक इस बच्ची को बहार निकालने के लिए यह रैस्यो आप्रेशन पूरा होगा इससे लेकर कोई अभी तक डीटेल साजा की गई है प्रदीप आप इस बात को लेकर भी लगातार कह रहे हैं कि हां कि मिटी किस खेती किसानी वाली है आपर कई सारे खेत हैं और बीच में पत्थर जैसे चटानों जैसे कोई मुसीबत नहीं आ सकती है क्या यह मारे कि रैस्क्यो आप्रेशन जल से जल्द पूरा कर लिया जाएगा इस बच्ची को जल्दी बचा लिया जाएगा इसे लेकर हाँ देखें क्लेक्टर प्रवीन सिंग के हमारी बात है उनका यह कहना है इस पूरे मामले के अंदर कि जो क्रिसी वाग के अधिकारियों किया बुलाएगे एक्सपर्ट यहां की जवीन का लोकेशन लिया गया है दुरुमुट मट्टी होने के कारण चुकि यहां पर बड़े बड़े पत्थर नहीं निकल पाएंगे इसलिए यह रेस्क्यू चलने में शाहिद जल्दी हो रोजकता है बच्ची जो है बच्ची को समय रहते हुए बाहर निकाला जाएगे प्रदीब अब लगातार बने रहेगा सिहौर की इस घटना को लेकर एक और बड़ी ज्वानकारी सिहौर में मासूम की बोरवेल में गिरने का यह मामना जैसे ही सामने आया सियम शिवराज सिंग चोहान ने खुद इस पर संग्यान लिया है सियम ने प्रशासन को निर्देश दिये बच्ची को सकुषल निकालने की बोरी कोशिश की जाए मुख्यमत्री की तरफ से साफतार पर कहा गया है कि इस बच्ची को निकालने का काम लगाता जारी रहना चाहिए गटनास तल पर जले के तमाम अधिकारी भी मौझूद है तीन साल की मासूम बच्ची बोरवेल में जागिरी है प्रदीब पेरी आवास पहुंच रहे आप तक चली कोशिश करेंगा हम संपर करें प्रदीब से लेकिन ये देखे किस तरह से मुख्यमत्री ने फौरण से जखता दिखाते हुए प्रशास्त ने कमले से सीधे बाचीत के सीधे निर्देश्वत किया है कि जैसे भी हो सके जितनी भी चीजों की जरौत हो जल से जल भोपाल तक इस बारे में जानकारी पहुंचाई जा सके और तीन साल की इस मासूम को निकालने के लिए एक ओश रिशे लगातार जमीनी सर्पर आप जो इस त्यार्यव के जवान है वो भी कर रहे हैं के साथ प्रशास्ति कमला लगातार तैनात है आप देख रहे हैं मुखेबत्री शिवराज सिंग चौहान की तरफ से भी इंद्रदेश की जितनी जल्दी हो सके इस बच्ची को बाहर निकाला जाए सेम शिवराज ने मामले पर संग्यान लिया है बच्ची को सकुषल निकालने की पोरी कोशिश की जा रही है तस्वीरों के जरीए भी आप अंदाजा लगा सकते हैं किस तरह की सिती यहां पर होगी चुकि प्रशासनिक अमला बहुत सीरिसली इस काम में अब जुड़ चुका है यह बताया जा रहे कि 20 फीट तक यह बच्ची फसी हो सकते हैं अभी तक लगाया गया है चुकि बच्ची की बात भी हो रहे है पर इजन से इसलिए उमीदे लगातार बढ़ती हुई यह भी बताया जा रहा है कि उस पर नजरे भी लगातार बनी हुई है और आप जश्पुर से लिए बड़ी खबर जल संसाधन विफाक में हंगामे किस्तिती देखने को रहे हैं विफाक की करमचारी ने उत्पात मचाय जरापके नशरे में करमचारी ऑस में पहुंचा हंगामा किया है गंटों हंगामा चलता रहा नशेविदुत डेटा एंट्री ओपरेटर लगातार हंगामा करता रहा तस्पीरें आपकी जीविस्ट्रीज पर पता जारे कि नशे की यालक में आपर पहुंचा था उसकी बाद जम कर बबाल काटा और बीजेपी अधिक्ष वेपी नडड़ा ने सूरिनाम के सरवोच समान Grand Order of the Chain of Yellow Stars से समानित ये जाने पर राशपती द्रौपदी मुर्मु को बदाई दिये नड़ा ने लिखा है कि सूरिनाम के सरवोच समान Grand Order of the Chain of Yellow Stars से समानित के जाने पर माननीय राश्पती द्रौपदी मुर्मु जी को बधाई सूरिनाम के लोगों के ओर से सम्मान हमारे दोनों देशों के बीच स्थाई संबंदों को दर्शाता है ये ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं जेपी नडड़ा पीज़ेपी के राश्पती द्रौपदी मुर्मु को बधाई संदेश सूरिनाम के तरफ से इतना बड़ा सम्मान दिया जाना देश के लिए भी गौरफ का विशे और इसके साथ बोलेटिन में इतना ही तेक्तरेगी नियूज जठी है